हाय फ्रेंड्स, अक्सर हम शादी पार्टी में जाते हैं तो स्नैक्स वहाँ पर अच्छे लगते हैं तो उसी तरह का ये मैं स्नैक्स लेकर आई हूँ आपके लिए स्पेशल। इसमें कोई भी ब्रेड नहीं है, मैदा नहीं है, आटा नहीं है, कुछ भी नहीं, बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से ये बनाया गया है स्नैक्स है। और देखिए कैसे बनाया गया है, ये मैंने सूजी ली है इसमें और कुछ उबले हुए आलू, एक कटोरी सूजी ली है और नॉर्मल एक कटोरी मैंने पानी ही लिया है। इसका मेज़रमेंट बिल्कुल परफेक्ट है, इससे ना कम ना ज़्यादा। तो इसमें हमारा जो इसका डो तैयार होगा, डो मतलब जो ये इसमें सोक हो जाएगा तो बिल्कुल सही रहेगा इसका मेज़रमेंट। ये देखो दस पंद्रह मिनट रखने के बाद ये ऐसा हो जाएगा। और मैंने उबले हुए आलू इसमें मैश किए थे, कद्दूकस किया था इसको अच्छी तरह। और जो सोक की हुई थी, ये जो हमारी सूजी थी, ये देखो इसका ऐसा पैटर्न तैयार हो जाएगा हमारे पास। और ये जो मैंने उबले हुए आलू थे इसको मैश कद्दूकस किया अच्छी तरह, इसमें मैंने कड़ी पत्ता मिलाया और धनिया मिलाया। और इसमें नॉर्मल मसाले जो नमक मिर्च खाते हो तो ठीक है, तो अवॉइड कर सकते हो। और इसमें अनारदाना ज़रूर मिलाना, उससे आपका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अमचूर मिला सकते हो। अगर आपका इन केस लग रहा है कि आटा थोड़ा लूज़ होगा तो आप इसमें सूजी मिला सकते हो। ये मैंने इसके लिए चटनी तैयार की थी। अगर लग रहा है तो उसके बाद जब हम सूजी डालेंगे इसको हमें रेस्ट करने के लिए ज़रूर रखेंगे दो तीन घंटे के लिए, अदरवाइज़ ज़रूरत नहीं है सूजी मिलाने की। अगर आपका आटा तैयार, अगर सही मेज़रमेंट से आप तैयार करोगे इस डिश को तो आपको कुछ भी सूजी मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो मैंने इसके बाद इसको एकदम आलू मैश किया और ये सब तैयार करने के बाद मैंने हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाया, नहीं तो हमारे हाथ पर ये पैटर्न थोड़ा चिपका चिपका रहेगा और सब फिनिशिंग नहीं आएगी। तो लगाने के बाद आप कोई भी शेप दे सकते हो, छोटी या बड़ी। मैंने इस तरह की तैयार की है और ये लो फ्लेम पे ही तले जाएंगे। बीच में चाहे आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, कम कर सकते हो, ताकि हमारे ये स्नैक्स अच्छी तरह तैयार हो जाएं, तल जाएं, नहीं तो अंदर से कच्चे कच्चे रह सकते हैं। और ये इतने टेस्टी लगेंगे। इसमें हमने ना आटा मिलाया आपके सामने देखो, ना मैंने इसमें बेसन मिलाया, ना मैदा, ना कोई कॉर्नफ्लोर। फ्लोर अक्सर शादियों में ज़रूर मिलते हैं स्नैक्स। हम सोचते हैं पता नहीं किस चीज़ का बनाया, ब्रेड का ही अक्सर घरों में सबके बनाए जाते हैं। लेकिन मैं आपके लिए स्पेशल ये ट्रिक से बताया मैंने आपको कि ये सूजी से ही बना हुआ है और आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और लो फ्लेम में स्टार्टिंग में तैयार करना है, बीच में तलना है इसको और बीच में थोड़ी सी लो थोड़ा सा बढ़ा सकते हो ताकि और अच्छी तरह सिक जाए। फिर लो में जितना आप मीडियम फ्लेम में बनाओगे इसको बहुत ही टेस्टी बनेंगे, क्रंची बनेंगे सूजी से। आप ज़रूर बनाकर इसे एक बार ट्राई करना और फिर बताना कि ये आपको क्या लगा। किसी भी तरह की आपको प्रॉब्लम लगती हो तो आप वैसे पूछ सकते हो कमेंट करके। और मैंने इसके साथ धनिया, पुदीना, अनारदाना की चटनी तैयार की थी और सबको घर में बहुत टेस्टी लगे। वीडियो देखने के लिए thank.